कई सोच रहे हैं जब खुलेगा तो पढ़ाई हम स्टार्ट करेंगे, इसी चक्कर में है। हाफ है स्ट्रेंथ एग्जैक्टली। चलो क्या कर सकते हैं। रिलेशन
डिस्क्वालीफाई हो गया सेकंड राउंड में।
है सेकेंड राउंड <laughs> सेकेंड राउंड में डेटा पैक खत्म हो गया। रात में डेटा पैक ज्यादा कंज्यूम कर ले रहे हैं, सुबह क्लास करने के लिए बच नहीं रहा है। तो relation between path and phase difference कहे सर क्लास के लिए, क्लास के लिए डेटा पैक नहीं बच रहा है। हम क्या भाई कहाँ कंज्यूम हो रहा है, वो कहाँ जा रहा है कि डेटा पैक तुम्हारा बच नहीं रहा है, इतना फ्री में बट रहा है सब कुछ। तो relation between path difference and phase difference delta phi, चलो क्या कह सकते हैं यार, टू पाई बाई लैम्डा और इंटू डेल्टा एक्स। साई शुभम के उस पे चल रहा है, रोल मॉडल चेंज हो गए क्या कईयों के? तो delta phi is equal to two pi by lambda into delta x. Delta x is the path difference, delta phi is the phase difference. तो ये यहाँ से पाथ डिफरेंस की वजह से हमारा फेज डिफरेंस आ जाएगा। तो अब मान लो कि जो दो सोर्सेज हैं उनसे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है तो हम क्या लिखेंगे, कंडीशन फॉर मैक्सिमा और कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। याद होगा शायद ये वेव चैप्टर में ये कराया होगा। Condition for maxima, condition for maxima का मतलब क्या है, मैक्सिमम इंटेंसिटी। मैक्सिमा मतलब मैक्सिमम इंटेंसिटी, और उसी को बोलेंगे constructive, constructive interference, constructive interference. नहीं, एक हुआ था, एक पेरेंट्स का फोन आया कि ऐसा है सर कि सारे टीचर तो व्हाट्सएप ग्रुप पे देते हैं, आप जो हैं ये टेलीग्राम में दे देते हैं, और मेरे बच्चे के टेलीग्राम में उसको कई लोग ऐड कर लेते हैं इधर उधर, तो वो बड़ा परेशान हो जाता है <laughs> कि हम कि मैं तो इतने दिन से टेलीग्राम में हूँ, मुझे तो कोई नहीं ऐड कर रहा है, मैं तो ढूंढ रहा हूँ, कोई नहीं पकड़ रहा है मुझे, तो ये ऐसा ऐसा उसी के साथ क्यों हो रहा है? नहीं, वो बार बार बोल रहा है सर कि वो सर ही जो है, सर की वजह से। हम क्या ऐसा है तो टेलीग्राम वहाँ से हटा दीजिए, हम आपको दूसरे मीडियम से मेल कर देंगे या व्हाट्सअप कर देंगे, टेलीग्राम हटा दीजिए, देखिए उसको खुद ही इधर उधर से पकड़ना बंद हो जाएगा। तब यही है कि मतलब पेरेंट्स को जो है लपेटने के सैकड़ों तरीके निकाले हुए हो हैं कुछ लोग, कुछ लोग नहीं, सबको नहीं बोल रहा हूँ। तो उसमें क्या होगा फाइनली तो रिजल्ट सामने आएगा तो फिर पता ही चल जाएगा। तो कंडीशन फॉर मैक्सिमा और कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो मैक्सिमा की कंडीशन है, इंटेंसिटी का जनरल एक्सप्रेशन क्या है, I is equal to I one plus I two plus two root I one I two.
Cos delta phi. Delta, हाँ बताओ अभी नितिन,
सर सर वो अ, हम जो मतलब प्रैक्टिकल लाइफ में देखते हैं सर कि अगर दो लाइट को लगा तो हमें तो कुछ फ्लक्चुएशन नज़र नहीं आता सर।
नजर नहीं आएगा ना वो,
मतलब वो तो इनकोहेरेंट होता है ना।
इनकोहेरेंट सोर्सेज होते हैं। वो फ्लक्चुएशन इतना फास्ट है कि वो दिखेगा भी नहीं। फ्लक्चुएशन हो रहा है लेकिन वो बहुत फास्ट है। जो स्पैन ह्यूमन आई जो है वो वन बाई टेन सेकेंड का ही तो डिफ्रेंशिएट कर सकता है केवल। मतलब दो इमेजेस आएंगे वन बाई टेन सेकेंड के गैप पे, तभी वो डिफ्रेंशिएट कर देगा कि दो हैं, अदरवाइज नहीं कर पाएगा वो भी।
अच्छा ठीक है सर।
ठीक है, तो, तो ये जो है I one I to दो इंटेंसिटीज हैं, दो सोर्सेज, दो सोर्सेज हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, बट वो <clears throat> पहले दो पे हम देखेंगे। I one I to ये दो हो गए, तो अब मैक्सिमम इंटेंसिटी कब होगी? When cos delta phi is equal to one.
One.
Delta phi अगर वन होता है तो ये कॉस डेल्टा फाई, तो ये delta phi is equal to क्या होगा? ये एक वैल्यू तो जीरो होगी, जीरो होगी या टू पाई होगी या फोर पाई होगी। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि this is equal to two n pi, और एन की वैल्यू क्या होनी चाहिए? एन की वैल्यू क्या होगी? जीरो हो सकती है, वन हो सकती है, टू हो सकती है, ऐसा integer. Delta phi is equal to two n pi, तो what is the path difference? Path difference, तो यहां से इफ हम क्या करते हैं कि if delta theta मतलब इनिशियल फेज को हम जीरो ले लेते हैं, इनिशियल फेज का कोई भी रोल नहीं है।
X one equals to X.
क्यों रोल नहीं है? क्योंकि हम सोर्स उस तरीके से फाइंड करते हैं। तो if theta one is equal to theta two, कहां पे थीटा वन और थीटा टू आएंगे वो बताऊंगा मैं। If theta one is equal to theta two, then जो डेल्टा फाई होगा, delta phi is equal to k delta x, k delta x. दो टर्म थे ना, जो फेज डिफरेंस है वो डिपेंड कर रहा था इनिशियल फेज पे, और जो, जो लाइट सोर्स आ रहे हैं वो इनिशियल फेज पे, वो हमने हटा दिया वो टर्म। हमने क्या कर दिया, सिर्फ के delta phi is equal to k delta x है। तो के डेल्टा एक्स पे कंडीशन क्या हो जाएगी, इसको पुट कर दोगे k is equal to what, two pi by lambda into delta x is equal to two n pi. यहाँ से two pi two pi cancel out हो जाएगा, टू पाई टू पाई, तो डेल्टा एक्स का पाथ डिफरेंस ये क्या हो जाएगा, एन लैम्डा। मतलब मैक्सिमा फॉर्म तभी होगा when path difference is equal to, अच्छा अगर ऐसा हम बोले कि ऐसा भी बोल सकते हैं कि delta phi is equal to हम प्लस माइनस भी लिख सकते हैं, प्लस माइनस कॉस थीटा है तो माइनस थीटा और कॉस थीटा ये दोनों सेम होगा। तो इससे जो है यहाँ पे हम प्लस माइनस भी यहाँ पे लिख सकते हैं, ऐसा समझो बात को। प्लस माइनस का मतलब है कि क्या, कि जैसे मान लो जब टू लैम्डा माइनस लैम्डा करोगे तो लैम्डा आएगा, और लैम्डा माइनस टू लैम्डा करोगे तो माइनस लैम्डा आएगा। तो हमें वो, ये तो मैथमेटिकल प्रोसेस हो गया, हम अपने कॉमन सेंस से ये समझेंगे कि हमें क्या लेना है, पाथ डिफरेंस, मतलब डिफरेंस लेंगे, हाई माइनस लो कर लेंगे। अपने दिमाग में रखेंगे कि पाथ डिफरेंस प्लस लैम्डा होगा या माइनस लैम्डा होगा, हमें मैक्सिमम मिलेगा।
मॉड ले लें।
डिफरेंस जो है वो एक वेवलेंथ के बराबर, दो वेवलेंथ के बराबर, जीरो के बराबर ऐसा होना चाहिए। तो प्लस माइनस जनरली लिखा नहीं जाता है, होता नहीं है, मैथमेटिकली लिखना चाहिए बट लिखा हुआ लिखा नहीं जाता है। हम समझते हैं कि भाई प्लस लैम्डा भी होगा या डिफरेंस लैम्डा के बराबर होना चाहिए या मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड के टर्म्स में। तो यहाँ से हम ऐसे बोल देंगे कि मैक्सिमम कब मिलेगा, जब डेल्टा एक्स जीरो होगा, या ऐसे प्लस माइनस लैम्डा होगा, प्लस माइनस टू लैम्डा होगा, प्लस माइनस थ्री लैम्डा होगा। अगर ऐसा ऐसा होगा तो हमें मैक्सिमम इंटेंसिटी मिल जाएगी। मैक्सिमम इंटेंसिटी के लिए क्या condition, phase difference is equal to two n pi और path difference is equal to n lambda. तो तुम्हें ऐसे आएगा लिखने के लिए, है ना, कि डेराइव कंडीशन फॉर मैक्सिमा। फिर से मैं ये प्लस माइनस हटा रहा हूँ, है ना, सिर्फ प्लस ही रखना है, बट ये चीज़ समझना है कि कहीं पे माइनस लैम्डा भी होगा तो वहाँ पे ये नहीं बोलोगे कि माइनस लैम्डा है तो यहाँ पे मैक्सिमा कैसे मिल रहा है। डिफरेंस हाई माइनस लो करेंगे और वो लैम्डा का डिफरेंस अगर मेंटेन्ड है, वो प्लस माइनस लैम्डा दोनों इंक्लूड कर रहा है, दोनों इंक्लूड कर रहा है, तो ये चीज़ हो गई। तो मैक्सिमम, वो मैक्सिमम इंटेंसिटी होगी क्या, अगर अब ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, ये तो कंडीशन हुई मैक्सिमा की। अगर मान लो ये कंडीशन सेटिस्फाइड है, ये कंडीशन सेटिस्फाइड है तो वो मैक्सिमम इंटेंसिटी क्या होगी, यहाँ पे वन पुट कर देंगे, then that maximum intensity is I maximum is, I maximum is root I one plus root I two का होल स्क्वायर। ये बात समझ रहे हो, I one plus I two plus two root I one I two, उसको हम लिख सकते हैं that maximum intensity is equal to root I one plus root I two का होल स्क्वायर। तो इफ, इफ हम यहाँ पे I one is equal to I two is equal to I naught है तो ये कितना हो जाएगा, I maximum is equal to four I naught, four I naught, I maximum is equal to four I naught.
Four
कि दोनों सोर्स की इंटेंसिटी अगर सेम है, दोनों सोर्स सेम ब्राइटनेस के हैं, तो जो हमें इंटेंसिटी मिलेगी मैक्सिमम वाले रीजन में, मैक्सिमम वाले रीजन में वहां क्या होगा, फोर आई नॉट की इंटेंसिटी होगी। मतलब इनकोहेरेंट होते तो कितना मिलता, इनकोहेरेंट होते तो I naught plus I naught मिलता, two I naught. But coherent है, इंटरफेरेंस हो रहा है तो कितना मिल रहा है, फोर आई नॉट मिल रहा है। तो उस मैक्सिमम वाले रीजन में नॉर्मल से कितना ज्यादा है, नॉर्मल से टू आई नॉट ज्यादा है। ठीक है, अब हम लिख लेते हैं condition for minima. Condition for minima, minima की कंडीशन क्या है, और उसी को बोलेंगे क्या, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का मतलब हो जाएगा कि कब होगा ऐसा, फॉर्मूला है हमारे पास I resultant is equal to I one plus I two plus two root I one I two cos delta phi. Delta phi यहाँ पे क्या होना चाहिए, कॉस डेल्टा फाई की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जीरो।
जीरो।
अबे जीरो की माइनस वन, जीरो बोल रहे हैं, Minimum value
Minus one.
Minus one.
minus, minus one होगी ना मिनिमम, मिनिमम में मतलब हाँ हाँ, तो ये डेल्टा फाई कॉस, ये क्या हो जाएगा, delta phi is equal to कब होगा, माइनस वन पाई, पहली बार होगा पाई पे, थ्री पाई पे, तो
हाँ हाँ सर, हाँ। फाइव।
Two n plus one.
To एन प्लस वन, यहाँ पे two n plus one pi, तो उसको हम ऐसे लिख लेंगे, बस लिखने का तरीका है two n minus one, odd ही होना चाहिए, तो टू एन प्लस वन भी ऑड होगा, two n minus one pi. अब यहाँ पे एन की वैल्यू, एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, एन की वैल्यू वन टू थ्री ऐसे ऐसे चेंज होगा। एन की वैल्यू वन होगी जब तो टू माइनस वन पाई हो जाएगा, फिर फोर होगी तो four minus one three pi होगा। तो अब इससे what is the path difference, तो ये हो जाएगा delta phi, delta phi is equal to two pi by lambda into delta x. तो यहाँ पे पुट कर देंगे, यहाँ पे two n minus one, two n minus one pi is equal to two pi delta x by lambda. तो टू पाई, पाई से पाई कैंसिल आउट होगा, delta x is equal to, delta x is equal to two n minus one lambda by two. N की वैल्यू वन टू थ्री फोर, इंटीजर, फिर से वही बात प्लस माइनस रहेगा हमारा यहाँ पे। तो मतलब पाथ डिफरेंस कैसा दिखेगा, delta x is equal to N की वैल्यू वन पुट करेंगे तो ये हो जाएगा lambda by two, three lambda by two, five lambda by two. अगर ये पाथ डिफरेंसेस ऐसे होंगे तो हमें मिनिमा मिलेगा। हमें क्या मिलेगा? मिनिमा मिलेगा, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिलेगा। फेज डिफरेंस पे कंडीशन आई और उस फेज डिफरेंस पे हमने फेज डिफरेंस से पाथ डिफरेंशिएशन, पाथ डिफरेंस की कंडीशन पाई। कैसे पाई? डेल्टा थीटा जीरो करते हुए। अगर ये नहीं होता तो क्या ये कंडीशन होती? नहीं होती। समझ रहे हो ना? कंडीशन किस पे है? डेल्टा फाई पे। डेल्टा फाई से फिर हमने कंडीशन डेराइव करें डेल्टा एक्स, ये मोस्ट ऑफ द टाइम होगा। तो मैं ऐसे केसेस बताऊंगा जहां पे ये नहीं है, तो उस टाइम नहीं बोलना है कि sir delta x is equal to N lambda है, फिर भी आप बोल रहे हैं कि ये तो नहीं मिल रहा है। अरे एक्चुअल कंडीशन तो हमारी यहाँ से है, डेल्टा फाई पे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, वहां की कंडीशन है, फिर उससे हम डेल्टा एक्स पे फाइंड कर रहे हैं विथ सम अप्रोक्सीमेशन, ये लेते हुए जो हमेशा होगा। तो what is the minimum intensity? Minimum intensity I minimum, I minimum is equal to I one plus I two, हाँ root, root over of minus I two का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा मिनिमम।
Root over Y minus होगा, माइनस उसका होल स्क्वायर,
अगर दोनों का इंटेंसिटी सेम है, if intensities are both are same, I1 is equal to I2 is equal to I naught. अगर ये दोनों सेम है then what is minimum intensity? Zero.
मतलब अंधेरा हो जाएगा सर।
अंधेरा हो जाएगा बिल्कुल। तो मतलब अगर रूम में दो बल्ब होते और ऐसा कहीं होता कि कंस्ट्रक्टिव इंटर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होते तो बल्ब जलाने पे अंधेरा हो जाता। <laughs> तो I minimum equal to zero. Normal situation में कैसा होना चाहिए था? टू आई नॉट. तो मिनिमम, मिनिमम वाले रीजन से टू आई नॉट गायब है और वो किधर गया है? मैक्सिमम की तरफ, जहां पे फोर आई नॉट मिल रहा है। तो मिनिमम, मिनिमम यहाँ पे मिनिमम
सर ये भी डेली लाइफ में नहीं होगा। Coherent source.
is equal to two I, two I naught. हाँ, गरीबों का पैसा अमीरों के पास चला गया है, मुकेश भाई के पास है सबका।
<laughs>
तो यहाँ से शिफ्ट होके मैक्सिमम वाले रीजन में चला गया। तो इसीलिए बोला था कि interference is the redistribution of energy. अभी समझ में आया कि interference is the redistribution of energy. Total energy constant है, टोटल दोनों सोर्सेज जो एनर्जी दे रहे हैं वो कांस्टेंट है, बस डार्कर रीजन से, मिनिमम वाले रीजन को हम क्या बोलेंगे? डार्क। डार्क रीजन से, अच्छा डार्क रीजन का मतलब क्या? हमेशा अंधेरा? अरे मिनिमम भी तो है, समझ रहे हो? डार्क बोला जाएगा, डार्क बिल्कुल ब्लैक नहीं भाई।
हाँ सर, मतलब कंपैरेटिव।
अगर यहाँ पे, यहाँ पे मान लो हम इंटेंसिटी ऐसे
Yes.
कंपेरेटिव।
कंपेरेटिव, हाँ कि यहाँ पे ऐसे है तो ये भी डार्क हो सकता है कि बिल्कुल जीरो हो जाए, बिल्कुल जीरो हो जाए, तो ये भी हो गया। या दूसरा ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ से जो हो और कुछ कम हो तो उसको भी डार्क ही बोला जाएगा। लेकिन तुम्हें ये चीज समझना है कि कंप्लीटली डार्क तब होगा जब ये दोनों इंटेंसिटी, तो ज्यादा बेटर इंटरफेरेंस कौन सा होगा, कंट्रास्ट किसमें अच्छा रहेगा, इसमें, तभी तो अंधेरा तो डार्क, डार्क मतलब लाइट है, क्या फायदा।
Yes.
तो यहाँ पे कुछ लाइट है, डार्क मतलब मिनिमम वाले को हम डार्क रीजन बोलते हैं, but dark region is not always completely dark. वो सिर्फ एक ही केस में होगा जब दोनों सोर्सेज की इंटेंसिटी सेम होगी, तो यहाँ पे बिल्कुल अंधेरा होगा। तो बेटर कंट्रास्ट के लिए, बेटर इंटरफेरेंस के लिए we must have, uh, intensity of both the sources same. Intensity of both the sources must be same for better contrast. ज्यादा अच्छे से दिखेगा कि हाँ डार्क डार्क है। बताओ रोहित।
सर ये जो इंटरफेरेंस है मतलब एक पॉइंट में मिलेगा या एक बार मिल गया तो थ्रू आउट वेव में मिल जाएगा?
नहीं थ्रू देखो अब मैं वो, वो वाई डी एस ई हम डिस्कस अब वो आज तो नहीं करेंगे, कल करेंगे। वाई डी एस ई में देखो होता क्या है, उन्होंने क्या किया कि ऐसे ऐसे यहाँ पे एक स्क्रीन लिया और यहाँ पे दो सोर्स ले लिए, दो सोर्स ले लिए, तो अब जैसे जैसे जा रहा है यहाँ से अगर हम दो सोर्स लेते हैं, ये मान लो ये दो सोर्स को मैं ऐसे दिखा रहा हूँ, ये स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, तो यहाँ से वेव चलते चलते यहाँ पहुंची, यहाँ से वेव चलते चलते यहाँ पहुंची, एकदम सिमेट्रिकल पे लोकेटेड है, पाथ सेम सेम है, तो पाथ डिफरेंस जीरो है। जहां पे पाथ डिफरेंस जीरो है वहां क्या मिलता है, मैक्सिमा मिलता है। तो कहीं पे पाथ डिफरेंस जीरो है तो यहाँ पे मुझे मैक्सिमा मिल गया। फिर उसके बाद कहीं जाएंगे, जैसे जैसे इस स्क्रीन पे मूव करेंगे पाथ डिफरेंस चेंज होता जाएगा। जब चेंज होता जाएगा तो इस स्क्रीन पे inter maxima minima maxima minima maxima minima ऊपर और नीचे ये पैटर्न जो है वो मिलता रहता है। तो पूरे <clears throat> स्क्रीन पे एक मैक्सिमा मिनिमा का पैटर्न मिलता है, मैक्सिमा मिनिमा का पैटर्न मिलता है। वो क्या होता है, वही इंटरफेरेंस है। अगर, अ, कहा जाएगा कि if coherent sources are replaced by, uh, incoherent sources, तो क्या होगी, तुरंत ये पैटर्न गायब हो जाएगा, I one plus I two हो जाएगी। अगर कोहेरेंट सोर्स से रिप्लेस करेंगे तो हमें ये पैटर्न मिल जाएगा। समझे कुछ? हम्म? तो ये एक पै-, ये इंटरफेरेंस पैटर्न होता है, सुपरपोजिशन होता है। तो ये तो हमने सिर्फ कंडीशंस डिराइव किया, इसमें अभी वाई डी एस ई से रिलेटेड कुछ भी नहीं है। यहाँ पे तुम्हें एक
सर वो
बोलो
sir I equal, I equal होने से क्यों बेटर है सर, वो बोले रीजन थोड़ा बोल दीजिए।
जीरो हो जा रहा है ना, जीरो हो जा रहा है, यहाँ पे मिनिमम जीरो मिल गया, तो बेटर तो वही होगा ना कि यहाँ पे बिल्कुल जीरो हो और यहाँ पे ऐसा हो कि आ, ब्राइटनेस का डिफरेंस, जैसे मान लो हम ब्राइटनेस मेजर करते हैं, यहाँ पे टेन यूनिट्स है और यहाँ जीरो है, और यहाँ पे टेन यूनिट्स है और यहाँ पे फाइव यूनिट्स है, तो थोड़ा रिजोल्यूशन क्लियर नहीं रहेगा।
Resolution clear by dark background है और कलरफुल बैकग्राउंड है, फोटो लिया जाएगा तो बिल्कुल मान लो तुमने ब्लैक शर्ट पहनी हुई है तो व्हाइट बैकग्राउंड पे अच्छा आएगा, तो कंट्रास्ट रहेगा ना, वैसे टाइप से, समझे?
हम्म।
तो ज्यादा अच्छा टाइप का पैटर्न हमें यहाँ पे मिलेगा।
यस यस
तो दो interference equal to redistribution equal to superposition due to coherent source, ये है हमारा equation. Interference, for sustained interference we need coherent sources. What are coherent sources? Frequency same, phase difference constant or zero. For coherent sources, what is intensity? I is equal to I1 plus I2 plus 2 root I1 I2 cos phi. अब ये फॉर्मूला सेम सोर्सेस के लिए अगर है, एक पॉइंट बस मैं लिख दे रहा हूँ इसमें, इफ जनरल इंटेंसिटी, ये हो गया भाई हमारा कंडीशन खत्म, जो लोग नींद में है इसके आगे मत कंटिन्यू कर देना, ये भी नहीं है, ये खत्म, ये ऐसे ही है। जनरल के लिए, जनरल अगर हम इंटेंसिटी, ये, ये फॉर्मूला लिखा हुआ है, I is equal to I one plus I two plus two root I one I two cos delta phi, है ना, कॉस डेल्टा फाई, इसमें I one is equal to I two is equal to I naught अगर है, सेम ही हो गए, तो ये क्या होगा, रिड्यूस। ट्रिग्नोमेट्री का थोड़ा सा फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा, two I naught cos delta phi, ये फॉर्मूला भी याद ही रखना है, ये two I naught plus two I naught cos delta phi, one plus cos delta phi, two I naught common ले लेंगे, ये हो जाएगा one plus cos delta phi, one plus cos theta का formula, one plus cos
Two cos square theta, two cos square del theta by two.
two cos square theta by two, <clears throat> हाँ, तो ये one plus cos two theta का फॉर्मूला हो जाएगा, वो यूज होगा, तो ये two I naught into two cos square delta phi by two. तो ये अल्टीमेटली फॉर सेम इंटेंसिटी का एक ये फॉर्मूला याद रखोगे direct, four I naught cos square delta phi by two. Different intensities के लिए ये है इंटेंसिटी का फॉर्मूला, सेम इंटेंसिटी के सोर्स है तो ये हो जाएगा four I naught. Four I naught is what? Maximum intensity है ना, फोर आई नॉट क्या था?
हाँ।
मैक्सिमम इंटेंसिटी।
हाँ सर।
तो वो मैक्स, तो तुम्हें ऐसे पूछा रह जाएगा कि draw the graph of intensity versus phase difference,
Yes sir.
तो अगर हम यहाँ से ऐसे देखते हैं कि इसमें इंटेंसिटी प्लॉट करते हैं, ये आई का फंक्शन आ गया, तो इंटेंसिटी का, तो ये जब कॉस स्क्वायर है तो कॉस स्क्वायर का जैसा ग्राफ होगा।
फोर आई से स्टार्ट होगा, बस पॉजिटिव होगा,
डे, डेल्टा फाई अगर ज़ीरो हुआ, डेल्टा फाई यहाँ पे ज़ीरो है तो ये मैक्सिमम हो जाएगा four I naught, four I naught. इसके बाद ये धीरे धीरे फिर क्या होगा, ये ज़ीरो होगा, कहाँ पे, जहाँ पे ये पाई पहुंचेगा ना, मिनिमा जहाँ पे था पाई, पाई के बाद फिर क्या होगा, फिर वापस मैक्सिमा, फिर मिनिमा, पाई के बाद ये टू पाई नहीं three pi, three pi,
फिर से ऊपर चलेगा मतलब
Three pi.
Three pi, ऐसे ऐसे। और इधर क्या हो जाएगा, वही मिनिमा वाला, वो नेगेटिव वाला जो बताया था, ऐसा ग्राफ होगा, minus pi minus three pi.
हम्म हाँ
तो ये हो जाएगा I versus delta phi. Delta phi और तुम्हें डेल्टा एक्स भी दे, दे सकते हैं, डेल्टा एक्स और डेल्टा फाई कोई भी ग्राफ यहाँ पे एक्स एक्सिस पे हो सकता है। तो अगर डेल्टा एक्स के लिए प्लॉट करोगे तो यहाँ पे बस क्या चेंज कर दोगे, यहाँ पे lambda by two, lambda by two, three lambda by two, minus lambda by two.
lambda,
Pi के लिए क्या आया था, मिनिमा के लिए lambda by two, three lambda by two, five lambda by two, Five lambda by two, देखो थ्री लैम्डा बाई टू ये आया था, इसीलिए मिनिमा वाले पॉइंट पे क्या रख दिया, delta x lambda by two minus three lambda by two.
lambda by two था, हाँ sir.
ये होगा आई वर्सेस फाई और आई वर्सेस डेल्टा एक्स का ग्राफ, इंटेंसिटी का वेरिएशन। तो ऐसे ऐसे इंटेंसिटी वेरी कर रही है। तो इंटरफेरेंस की खास बात है कि सारे मैक्सिमा जो है उनकी इंटेंसिटी सेम होती है। आगे पढ़ेंगे डाइफ्रैक्शन, उसमें यही अलग है कि सारे मैक्सिमा मतलब जो है सब बराबर हैं, ठीक है, सारे टॉपर 95% पे है, ऐसा नहीं कि पहला टॉपर 95 पे है दूसरा 85 पे है, वैसा नहीं। इंटरफेरेंस में सब बराबर, सारे मैक्सिमा एक बराबर, सारे मिनिमा एक बराबर, अगर जीरो है तो जीरो, नहीं है तो नहीं। चलो ठीक है, एंड करते हैं आज।
इसको।